Hello guys, O level and triple C सीखने की सीरीज़ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये हमारा दसवां लेक्चर है। इस लेक्चर में हम बात करेंगे Operating System के बारे में और Operating System के क्या इंटरफेस होते हैं, जैसे कि बात करेंगे C U I and G U I कैसे इस्तेमाल करते हैं और अलग-अलग प्रकार के Operating System जैसे कि डेस्कटॉप हो गया, Laptop हो गया, या जो भी आपके Operating System होते हैं उसके फीचर क्या होते हैं, कैसे वर्किंग करता है, ये सारी चीज़ों के बारे में इस video में बहुत अच्छे से बात करेंगे। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको देखने के बाद लास्ट तक आपको कोई और नेक्स्ट वीडियो देखने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि सारा डाउट मैं इसी video में क्लियर कर दूंगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा जिससे आपको किसी भी प्रकार की समस्या ना हो सके। जैसे हम यहाँ पे बात करेंगे Operating System, तो operating system is a set of program. ये एक अलग-अलग ढेर सारे प्रोग्राम का क्या होता है, क्या होता है, एक सेट होता है, ठीक है। मतलब कि ढेर सारे अलग-अलग कॉम्बिनेशन, ढेर सारे प्रोग्राम का एक सेट होता है जो कि इंटरफेस होता है, मतलब interface between users and hardware. जैसे मान लीजिए ये आपका एक यूज़र हो गया, ये एक हार्डवेयर हो गया, इन दोनों को बातचीत कराने के लिए मुझे ये OS की आवश्यकता पड़ती है भाई। जैसे मान लीजिए मैं चला गया अमेरिका, मुझे इंग्लिश नहीं आती है भाई, तो मैं क्या करूंगा, बीच का एक मीडिएटर मुझे सर्च करना पड़ेगा कि वहाँ के लोगों से वार्तालाप कर सके और वहाँ की चीज़ों को मुझे बता पाए। जैसे जिसको बोलते हैं आमतौर पे अगुआ के रूप में जानते हैं, तो वही हमारा काम है। क्या आपका जो Operating System है वो एक अगुआ है, ठीक है, जो कि हमारा हार्डवेयर और यहाँ पे क्या यूज़र के बीच में प्रॉपर तरीके से इंटरेक्ट कराने में मदद मिलता है। जैसे यहाँ पे हम बात करें, जैसे आपका Operating System है, ये क्या करेगा, हमारे सीपीयू से कनेक्ट होके, ये क्या है, जैसे हो गया यही Operating System हैंडल करता है हमारे क्या एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को, मॉनिटर पे क्या देना है, कैसे आउटपुट देना है, यही हैंडल करेगा। इस अगर मैं प्रिंटर से प्रिंट आउट निकालना चाहता हूँ तो जब तक इसका OS से कनेक्ट नहीं रहेगा, मीन्स Operating System से कनेक्ट नहीं रहेगा, तब तक ये कनेक्टिविटी नहीं प्रदान, मतलब ये देखिए सारा का सारा ये कनेक्टिविटी प्रदान करे। जैसे मैं ये देखिए माउस में पढ़ा रहा हूँ तो ये आपका क्या, ये माउस जो अटैच्ड है, जब तक हमारे सिस्टम से अटैच नहीं होगा भाई तब तक काम कैसे होगा, हार्डवेयर से अटैच नहीं है तब तक काम तो होगा नहीं। और हार्ड ड्राइव हो गया, ठीक है, जो भी हमारा हार्ड ड्राइव हो गया, कीबोर्ड ही हो गया, अगर मैं जब तक कनेक्टेड नहीं रहेगा हमारे Operating System से तब तक वो काम ही नहीं करेगा। इसीलिए हम कहते हैं ना कि जब कभी भी कोई भी डिवाइसेस अगर काम ना कर रहा हो या कुछ ऐसा एरर दे रहा हो तो उसको आप रीस्टार्ट करें। इसके बाद यहाँ पे समझेंगे यहाँ पे इंटरफेस क्या होता है OS के। OS के देखिए अलग-अलग इंटरफेस पाए जाते हैं, मेनली आपका CUI and GUI। अब माइंड में ये आएगा आपके sir CUI and GUI होता क्या है, बार-बार तो आप नाम बोल रहे हैं, तो ये भी समझ लीजिएगा जो आपको देखने के लिए मिलता है, मतलब कि पहले के जो मोबाइल आपके इस्तेमाल होते थे वहाँ पे देखिए जो मोबाइल या फ़ोन ही समझ लीजिए, फ़ोन जो इस्तेमाल होते थे क्या उसमें स्क्रीन होता था?
कोई भी स्क्रीन पाया जाता था, आप वहाँ पे नंबर देख पाते थे नहीं ना। जो पहले के फ़ोन होते थे आप देखेंगे कान में अलग लगाने के लिए रहेगा जिसको बोलेंगे कोपा, या अलग यहाँ पे जो माइक, मतलब मुंह से मुझे अगर लगाना पड़ेगा वो अलग माइक रहेगा, तो ये कान में लगा के बोलेंगे ये माइक, मतलब दो तार यहाँ से रहेगा। तो ये तो आपका पहले के फ़ोन इस्तेमाल होते थे, ठीक है। तो वही एक तरीके से आपका क्या है, CUI है, मुझे अलग अलग कमांड यूज़र इंटरफेस, ठीक है, कमांड यूज़र इंटरफेस। और GUI का मतलब क्या है, graphical user interface, ठीक है। अब कमांड का मतलब क्या हो जाएगा, पहले के जो सिस्टम आपके होते थे वो मुझे बार बार मुझे क्या हर एक काम करने के लिए मुझे कमांड देना पड़ता था, मतलब कमांड जब तक नहीं देंगे तब तक वो कार्य नहीं होता था। जैसे कि एग्जाम्पल की बात करें, मान लीजिए कोई मुझे एक फोल्डर बनाना हो, ठीक है, फोल्डर बनाने के लिए अभी मैं क्या करता हूँ, माउस से फटाफट मैं क्लिक करके काम कर लूँगा, ठीक है। लेकिन पहले क्या होता था, ऐसे काम करते थे, माउस से क्या नहीं बनता, माउस होता ही नहीं था, तब मुझे क्या कीबोर्ड से ही कमांड देना पड़ता। जैसे मान लीजिए अभी मैं आपसे कहूँ एक ग्लास मुझे पानी ला के दो, तो आप क्या करेंगे, उठेंगे जाएंगे और ग्लास में पानी उठाएंगे ला के मुझे देंगे, क्योंकि मैंने आपको एक कमांड दिया, ठीक है। आप ये काम करके मुझे दिखाओ, ये काम करके मुझे दो, मैं आपको कमांड दिया। लेकिन अब क्या हो गया है, वही कमांड देने का प्रोसीजर बदल चुका है, तो वही फॉर्म हो गया हमारा GUI। मतलब आप कमांड कैसे देते हैं, मुंह से नहीं देते हैं भाई, लिख के नहीं देते, आप माउस से क्लिक कर देते हैं। जैसे हाँ मुझे क्लिक करना, ये करना, वो करना है, तो आप माउस से क्लिक कर देते हैं, आपका कमांड हो जाता है भाई। मुंह से बोल देते हैं वो भी कमांड हो जाता है। अब वॉइस सर्च है ना, गूगल पे आप वॉइस सर्च कीजिए, फटाफट सर्च हो जाएगा। तो ये क्या है, कमांड, जो इस समय ग्राफिकल यूजर कमांड हो गया है। पहले आपका लिख के देना पड़ता था। आइए और इसका डिफरेंस समझते हैं और विस्तार के रूप में। CUI समझते हैं, इसका शॉर्ट फॉर्म जैसे मैंने यहाँ पे ये बताया, CUI का शॉर्ट फॉर्म आप देखें जो रहेगा करेक्टर यूजर इंटरफेस या कमांड यूजर इंटरफेस या कमांड लाइन यूजर इंटरफेस, ये सारे तीन इसके अलग अलग नाम होते हैं, ठीक है। अब इसका मतलब ही रहेगा यूजर के बीच में क्या रहेगा, यूजर से इंटरेक्ट करेगा हमारा कंप्यूटर, इसी को बोलेंगे क्या, इंटरफेस। अब ठीक है, अब यहाँ पे ये भी समझ लीजिएगा कि इसका अलग अलग क्या एग्जाम्पल होगा। जैसे यहाँ पे CUI का एग्जाम्पल क्या एम एस DOS कह सकते हैं, जिसका क्या विंडोज़ का होगा, ठीक है, या कमांड प्रॉम्प्ट भी इसको हम बोलते हैं, ठीक है, जो एग्जाम्पल में रहेगा कमांड प्रॉम्प्ट भी इसको हम बोलेंगे। एक ब्लैक स्क्रीन खुलेगा, उस पर मुझे बार बार कमांड देना पड़ेगा, तब जाके हमारा कोई कार्य या कोई टास्क हो पाएगा। देखिए जैसे अभी इस समय करंट टाइम में क्या है, GUI है, मतलब graphical user interface है। इस समय आप ये भी देख सकते हैं कि फाइल आप अगर अपना रखे हैं तो कहाँ रखे हैं। अब फाइल का मतलब क्या, कोई भी मान लीजिए आपका सिस्टम दिख रहा है तो आइकन, ये सारे जो छोटे छोटे आइकन दिख रहे हैं इसको आइकन बोलते हैं, ठीक है ना। ये आपके आइकन ऐसे दिख रहे हैं, आपके फोटो हैं तो ऐसे दिख रहे हैं ना, ये सारे देखिए सारे अलग अलग आइकन हैं। लेकिन पहले जो ये तो आपका क्या है, GUI है भाई, ठीक है। लेकिन अगर मैं CUI की बात करूँ, CUI की बात करूँ तो CUI देखिए कुछ ऐसा आपका है, ऐसा डिस्प्ले दिखता था, इसमें कहाँ भाई फोल्डर है, कहाँ आप क्या लिखे हैं, बस यही देख पाएंगे, ये सारे कमांड ही आप देख पाएंगे। लेकिन आउटपुट जो रिजल्ट है ना वो आप देख पा रहे हैं, लेकिन कहाँ स्टोरेज है कैसे नहीं देख पा रहे हैं।
इसका साधारण मतलब ये समझ लीजिएगा C Y and G Y का डिफरेंस है। जो पहले नोकिया 1100 की अगर हम बात करें, नोकिया अगर 1100 की बात करेंगे तो उसमें देखिए आपके अगर सेटिंग का सिंबल बनता था तो कुछ ऐसे सिंबल बनता था, ऐसे, ठीक है, ऐसे सिंबल बनता था यहाँ पे, ठीक है। लेकिन अगर मैसेज की बात करेंगे तो मैसेज वगैरह कुछ ऐसा बनता था, देखिए ये ऐसे मैसेज। लेकिन अभी क्या है, आप इस समय एंड्रॉयड मोबाइल में क्या करेंगे, एक एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लीजिए, एक लॉन्चर इंस्टॉल कर, इंस्टॉल कर लीजिए, तो वहाँ पे देखेंगे क्या सारे आइकन जो आपके दिख रहे हैं सिंबल वगैरह ना, सब के सब हुलिया बदल जाएगा भाई, हुलिया बदल जाएगा। तो आप देखेंगे हमारा नया मोबाइल हो गया, नया अट्रैक्टिव मोबाइल हो गया। तो ये GUI का कमाल है जो इस समय इस्तेमाल होता था, लेकिन पहले ऐसा कुछ भी नहीं होता था, ठीक है। पहले हमारा क्या CUI ही होता था। उम्मीद करते हैं अब डिफरेंसेस आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए यही अलग अलग इंटरफेस के साथ यहाँ पे अगर मैं OS की बात करूँगा तो ये देखिए जो DOS है ये क्या है आपका CUI interface है, CUI interface है। लेकिन ये तीनों आपके क्या मिलेंगे, ये GUI मिलेंगे, GUI interface, ठीक है। अब इस समय जो करंट टाइम में आप यूज़ करें ये दोनों, ये देखिए इसी पे अपग्रेड हुआ है। तो अगर मेरा क्वेश्चन ये है आपसे, इस समय के जो सिस्टम है या Operating System जो यूज़ हो रहे हैं वो CUI बेस्ड है या GUI बेस्ड है, तो आपका आंसर होना चाहिए CUI and GUI दोनों है, क्योंकि पहले जो CUI था उसी पे ये अपग्रेड किया गया है, चेंज नहीं किया गया है, अपग्रेड किया गया है। इसलिए क्या DOS का है आपका OS, आपका इसके बाद विंडोज़ का, लाइनक्स का, मैक्स का OS माना जाता है। अगर हम बात करेंगे DOS का, तो DOS एक प्रकार के देखिए आपका रन कैसे करेगा, डिस्क Operating System इसका नाम पूरा बोलेंगे। अब यहाँ पे सबसे पहला Operating System ये है, आप ऐसा भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि सबसे पहला फर्स्ट Operating System का नाम क्या है, तो फर्स्ट OS है भाई ये, ये माइंड में बैठा लीजिएगा, DOS डिस्क Operating System, ठीक है। रन आपके हार्ड डिस्क ड्राइव में ये रन करेगा, कैसे रन करेगा, हार्ड डिस्क ड्राइव में, कैसे भाई अभी देखिए ये भी मैं बताता हूँ, ठीक है। इसका फर्स्ट वाइडली देखिए इंस्टॉल किया जाता है क्या, इंटेल का 8086 16 बिट प्रोसेसर पे इसको इस्तेमाल किया जाता है, ये जो Operating System है ना यहाँ पे, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, इंटरप्रीटर एक लैंग्वेज होता है जो यहाँ पे यूज में आता है। ये जो DOS है ये डेवलप जो किया गया है, ये देखिए डेवलप IBM, मतलब IBM के माध्यम से, माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन के माध्यम से देखिए डेवलप हुआ है, विच प्रोड्यूस द, यहाँ पे क्या आइडेंटिकल अलग अलग वर्जन यहाँ पे आया है जिसको बोलेंगे एम एस DOS, DOS फिर M S DOS, Microsoft corporation ने इसको बनाया है, इसलिए यहाँ पे क्या एम एस DOS के नाम से ये अलग अलग सेट हो गया है। इसके बाद ये समझिएगा कि अगर मुझे DOS अपने सिस्टम में ओपन करना हो तो मैं कैसे ओपन करूंगा। मैं सबसे पहले यहाँ पे देखिए विंडो की आपके सिस्टम में दिखा होगा आपके कीबोर्ड में, ठीक है। विंडो की आपको देखने में कैसा नजर आएगा ये भी मैं बता दूं, कुछ ऐसा यहाँ पे देखिए बटन आपको देखने के लिए मिलेगा, ऐसे बटन रहेगा, तो यहाँ पे आपका एक कलर किया हुआ रहेगा, ठीक है। ये आपका विंडो की होता है, मैं कीबोर्ड वाले में बताया हूँ विंडो की क्या होता है, वो लेक्चर अगर नहीं देखेंगे तो आप जाके जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। अच्छा ये विंडो की हो गया। इसके बाद यहाँ पे देखिए मैं कैसे ओपन करूँगा, विंडो है, विंडो बटन दबा के प्लस आर बटन में प्रेस करूंगा तो आपका ये रन बॉक्स ओपन हो जाएगा, ठीक है। फिर इसमें मैं जाके क्या करूंगा, देखिए इसको मैं डिलीट कर दिया, यहाँ पे मैं लिखूंगा क्या, यहाँ पे मैं लिखूंगा एम एस DOS या यहाँ पे सी एम डी में लिखूंगा, ठीक है ना। अगर मैं कमांड लिख दिया तो भी ओपन हो जाएगा या सी एम डी में लिख दिया तो भी ओपन हो जाएगा। देखिए मैंने सी एम डी लिख दिया तो देखिए सी एम डी आपका ये कमांड यहाँ पे ओपन होकर चालू हो गया, स्टार्ट हो गया, ठीक है। अब देखिए इसका मतलब ये हुआ कि देखिए सी ड्राइव में यूज़र के अंदर महादेव नाम का एक फोल्डर बना है, वहाँ पे एक कर्सर हमारा ब्लिंक कर रहा है, इसका मतलब ये हुआ। लेकिन अगर मैं ये दिखाना चाहूँ तो मैं कैसे दिखाऊंगा, देखिए मैं माई कंप्यूटर ओपन करूंगा, कहाँ से ओपन होगा देखिए ये भी मैं दिखाता हूँ आपको। देखिए माई कंप्यूटर अगर आप ओपन करना चाहते हैं तो अगर windows 10 आपके सिस्टम पे है तो यहाँ देखिए आपका वहाँ पे दिस पीसी नज़र आएगा, ये दिस पीसी, या अगर रहेगा वैसे तो माई कंप्यूटर नज़र आएगा अगर सेवन वगैरह आप यूज़ करते हैं तो। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए इसी पे क्लिक करेंगे, क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए माई कंप्यूटर या दिस पीसी आपका खुल जाएगा, ठीक है। इसको देखिए मैं छोटा कर दे रहा हूँ, तो छोटा करके आपके सामने लेके आऊँगा तो आपको पूरा दिखेगा, क्योंकि स्क्रीन जो है पूरा रिकॉर्ड नहीं कर रहे हैं हम। तो देखिए ये आपका यहाँ पे आ गया, इस पे मैं क्लिक करूँगा, देखिए सी ड्राइव में मैंने बताया ना, ये देखिए सी ड्राइव में, सी ड्राइव में देखिए आपका अलग अलग मैंने फोल्डर भी बनाया हुआ है, तो भी यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। तो ये देखिए पाथ यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, जैसे देखिए मैंने बताया ना सी ड्राइव में यूज़र के अंदर महादेव, अब यहाँ पे सी ड्राइव में देखिए यूज़र ये है, अब इसके अंदर देखिए महादेव। इस समय आपका जो करंट टाइम में कर्सर ब्लिंक कर रहा है यहाँ पे ब्लिंक कर रहा है, ये तो मैंने अपने माउस से जान लिया जो कि आपका GUI है। अगर मैं कमांड से जानना चाहता, देखिए हमारा बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक मतलब प्रॉब्लम मुझे हो सकता है जानने में। देखिए मैं कैसे जानूंगा ये भी देखिए मैं बताऊँ। अगर मुझे डेस्कटॉप पर जानना है या डेस्कटॉप पर जाना है तो मुझे अलग अलग कमांड देना पड़ेगा, तभी जाके मैं जान पाऊँगा, ठीक है। जैसे देखिए अगर मुझे वहीं पे एक फोल्डर बनाना है तो मैं बताऊंगा एमडी एक लिखूंगा और यहाँ पे एक नाम दे दिया, मान लीजिए मैंने नाम दे दिया किरण, ठीक है, किरण नाम दे दिया और इंटर कर दिया। देखिए हमारा एक फोल्डर बन जाएगा। कहाँ पे बनेगा, महादेव के अंदर बनेगा। कैसे बनेगा भाई, देखिए मैंने बन गया है। अब मैं दिखाता हूँ, ये भी जो मैं फाइल यहाँ पे था उसको मैं ओपन कर लेता हूँ। देखिए मेरा फाइल ये माई कंप्यूटर में ये था ना। अब यहाँ पे देखिए आपका जो आया है यहाँ पे कहीं किरण दिख रहा है, किरण महादेव के अंदर आपका ये किरण, तो देखिए ये आपका एक किरण नाम का यहाँ पे फोल्डर बन गया है। तो ये तो मैंने, अगर मुझे यही चीज़ें माउस से बनाना होता तो वो आसान था, लेकिन अगर मुझे यही कमांड से बनाना है देखिए काफ़ी टफ हो गया है। तो इसीलिए आपको मैं बता दूं कि जो भी आपका ये अलग-अलग कमांड बन रहा है यहाँ पे मुझे क्या कॉम्प्लेक्स काफ़ी दिक्कत हो सकती है कमांड सीखने में। तो पहले जो था ऐसा ही कमांड सिखाया जाता था, ठीक है, इसीलिए काफ़ी डिफिकल्ट था। लेकिन अभी करेंट टाइम में क्या है, काफ़ी ईजी हो गया है आपका क्या GUI की मदद से।
अगर आपको वाकई में DOS या कमांड सीखना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, तो मैं उसका अलग सेपरेट वीडियो बना दूंगा कितने कमांड होते हैं और किस तरीके से इस्तेमाल किए जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे बताऊंगा तो आपका टॉपिक जो है वहाँ से डिस्टर्ब हो जाएंगे और आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो इसीलिए मैं DOS इतना ही, अगर DOS आपको पूरा सीखना है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, जिससे मैं DOS का अलग वीडियो बना के आई बटन पर डाल दूँगा, तो ये वीडियो देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा, या प्लेलिस्ट में जाके भी आप वहाँ से सर्च कर पाएंगे, ठीक है। आइए आगे समझते हैं। इसके बाद यहाँ पे समझेंगे, अगर मैं विंडोज़ का OS जानना चाहता हूँ तो विंडोज़ का OS देखिए मैं बताया भी हूँ आपके सॉफ्टवेयर वाले एग्जाम्पल में, तो ये आपका graphical user interface होता है ये भी। और यहाँ पे देखिए फाइल, फोल्डर, डायरेक्टरी, डायरेक्टरी मतलब क्या, फोल्डर को ही डायरेक्टरी बोलेंगे। यहाँ पे अगर सीएमडी मैं यूज़ करूँगा ना तो उसको हम यहाँ पे डायरेक्टली बोलेंगे फोल्डर को ही, ठीक है। तो ये सारी चीज़ आप मैनेज कर सकते हैं इस OS से, या अलग अलग इसके वर्जन भी होते हैं, जैसे मैंने XP बताया था, 7 बताया था, 10 बताया था, 8.1 बताया था, ठीक है ना। तो 10, 10 प्रो बताया था, 8 बताया था, ये ढेर सारे आपके अलग अलग Operating System होते हैं जो विंडोज़ के पाए जाते हैं। इसके बाद यहाँ पे हम समझेंगे Linux operating system, जो कि एक प्रकार का बहुत ज़्यादा पॉपुलर Operating System है और ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर OSS में आता है, ठीक है। अब ओपन सोर्स इसको हम इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये आपका इसके सॉफ्टवेयर में मॉडिफिकेशन करना है तो वो भी मैं कर सकता हूँ, जो कि मैं सॉफ्टवेयर वाले चैप्टर में बहुत अच्छे से बताया था, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ वो वीडियो आप देखे होंगे, अगर नहीं देखें जाके जरूर देखिएगा, आई बटन पर मैं लिंक दे दूंगा, ठीक है। इसके बाद समझिएगा इंडिपेंडेंस पोर्ट, यहाँ पे क्या पोर्टेबल, अलग अलग ये पोर्टेबल रहेगा, मतलब कि कोई भी अगर इसमें नया इंटरफेस, नया चेंजिंग करना चाहते तो वो भी चेंजिंग हम कर सकते हैं। OS का जो यहाँ पे कह सकते हैं ये Operating System जो है क्रिएट किया गया है वो क्या लूनस के नाम से, यहाँ पे इसलिए इसका नाम लाइनक्स रखा गया है। 1991 में बना था ये, और ये ओपन सोर्स है, पहला Operating System है ये क्या जो आपका रिलीज हुआ था यहाँ पे, जैसे मैं चौरानवे नाइनटीन नाइन्टी फोर में first version Linux kernel release हुआ था, क्या इंटरनेट के लिए, रिलीज इन इंटरनेट मतलब इंटरनेट पे आसानी से डाउनलोड करने के लिए, ठीक है। इसके बाद लाइनक्स का अलग अलग एग्जाम्पल के साथ यहाँ पे देखिए कि सोर्स कोड जो रहेगा ना, इसका सोर्स कोड मतलब ये कैसे बनाया गया है ये सॉफ्टवेयर, ये पूरा पूरा आपको सोर्स कोड नेट पे मिल जाता है। जो आपके लाइनक्स हैं इसके कह सकते हैं जो ग्राफिक्स यूजर इंटरफेस है उसको हम बोलेंगे यहाँ पे अलग अलग KDE के नाम से जानते हैं, ठीक है। और इसको अलग नाम से भी जानते हैं यहाँ पे के KDE, ठीक है। और इसको आल्सो नोन क्या जीनोम के नाम से भी जानते हैं। कभी कभी ऐसा नाम पूछ लेता है तो आप बहुत अच्छे से माइंड में बैठा के रखिएगा, ठीक है ना, कि कैसे आपका ये क्या क्या नाम और किस एग्जाम्पल में कहाँ से आता है जिससे क्वेश्चन ये आपका जनरेट हो रहा है। तो माइंड में बताइएगा, बहुत अच्छे से बैठा लीजिएगा जिससे आपको कोई समस्या ना हो, ठीक है। ऐसे ही आप देखेंगे आपका मैक OS होता है। मैक मैक OS भी आपका क्या ग्राफिकल Operating System के अंतर्गत आता है। ये भी डेवलप करते हैं क्या मार्केटेड, ठीक है, एप्पल ये क्या मैक OS जो है वो क्या एप्पल कंपनी के माध्यम से आपका डेवलप हुआ है 2001 से, ठीक है। अच्छा, ये बहुत पॉपुलर फीचर भी देता है, अलग-अलग फीचर भी है, जैसे मैक OS बोलेंगे ना तो इसके अलग-अलग फीचर भी पाए। जैसे यहाँ पे देखिए desktop interface with some three D, three D यहाँ पे आपको कुछ थ्री डी यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक में आपको पाए जाते हैं ये आपके मैक OS, ठीक है। अलग-अलग वर्जन भी इसके पाए जाते हैं। जितने भी आपके एप्पल वगैरह के Laptop वगैरह होते हैं उसमें मैक OS ही पड़ता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा सूटेबल और अच्छा स्पीड प्रदान करता है, क्योंकि ये डिज़ाइन ही किया गया है एप्पल के लिए और एप्पल कंपनी ने ही इसको क्या बनाया है। अगर हम यहाँ पे बात करेंगे OS का मोबाइल में, क्या मोबाइल में अलग-अलग Operating System होता है? बिल्कुल हाँ, उसके लिए भी आपका एंड्रॉयड OS होता है, iOS और ब्लैकबेरी OS होता है। ब्लैकबेरी OS आपका पाया जाता है। ये तीन अलग-अलग जो इस समय करंट टाइम में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है वो एंड्रॉयड OS होता है, और एप्पल वगैरह में आपका iOS इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि अगर हम यहाँ पे बात करेंगे एंड्रॉयड OS का, तो एंड्रॉयड OS में भी अलग-अलग फीचर पाए जाते हैं। जैसे कि आपको पता है मार्शमेलो हो गया, लॉलीपॉप हो गया, ठीक है। इस समय आपके कलर्स वगैरह के सारे आपके क्या है एंड्रॉयड OS के अंतर्गत आते हैं, जो कि आपका मोबाइल में ही केवल यूज होगा, उसको सिस्टम में आप इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। ठीक ऐसे ही अगर बात करेंगे iOS का, तो यहाँ पे आईफोन Operating System के नाम से इसका पूरा नाम है और ये डेवलप किया गया, आपको पता है आईफोन डिवाइसेस के लिए ये बनाया गया है, जो कि एप्पल कंपनी के द्वारा ही ये क्रिएट किया गया है, ठीक है। अब ये देखिए iOS जो मोबाइल Operating System है ये अवेलेबल है आईफोन क्या जो भी अलग-अलग वर्जन निकलता है वो क्या OS के अलग-अलग मोबाइल में ही आपके इसमें मिलता है। इसीलिए ये देखिए iOS जो आपका Operating System होता है ये बहुत ही ज़्यादा सिक्योरिटी और बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है, जिसमें थर्ड पार्टी या अलग से कुछ एक्स्ट्रा फीचर आपको नहीं मिलता है। कहा जाता है ये भी कि जो आपका एप्पल प्रोवाइड करता है, जो एप्पल आपको प्रोवाइड करता है उसके जैसा कोई और फीचर दे भी नहीं पाता है। क्यों? क्योंकि वो बहुत यूनिक फीचर प्रोवाइड करता है और सिक्योरिटी भी बहुत अच्छा होता है। एप्पल क्या करता है, कोई भी एप्लीकेशन लॉन्च करता है तो एप्पल स्टोर पे ही मिलेगा, कहीं और का एप्लीकेशन आईफोन वगैरह में आप इंस्टॉल नहीं कर सकते हैं। इसीलिए ये बहुत ज़्यादा सुरक्षा या सिक्योरिटी के पर्पज़ से बहुत अच्छा फ़ोन माना जाता है और इसका इसीलिए ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी पाया जाता है। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे बात करेंगे तो मैं ब्लैकबेरी OS की बात करूँगा। ब्लैकबेरी OS यहाँ पे ये कह सकते हैं कि ये भी अलग एक कंपनी के द्वारा ब्लैकबेरी हेल्ड कंपनी, मतलब क्या जो ब्लैकबेरी की डिवाइसेस होता है उसके लिए ये बनाया गया है ब्लैकबेरी OS। इसका नाम देखिए, कंपनी का नाम ही है ब्लैकबेरी। यहाँ पे डेवलप जो किया जाता है research in motion for use on the company popular BlackBerry hand held devices, जो हाथ के लिए डिवाइसेस होते हैं, जो हाथ में लेके इस्तेमाल किए जाते हैं, वहाँ पे इस्तेमाल होते हैं ब्लैकबेरी OS वगैरह, ठीक है। जैसे कि हम यहाँ पे और भी बात करेंगे, जैसे बिजनेस पर्पस के लिए आपका हो जाएगा ना, तो इसके लिए अलग अलग प्लेटफॉर्म या अलग अलग डिवाइसेस होते हैं, तो वहाँ पे हम ये ब्लैकबेरी OS का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ब्लैकबेरी OS मेनली जो इस्तेमाल किया जाता है कॉर्पोरेट यूज़र के लिए, मतलब जो बिजनेस करते हैं उनके लिए, जो बिजनेस पर्पस के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि वो अलग एक्स्ट्रा फीचर चाहते हैं या बिजनेस सॉफ्टवेयर अपना डेवलप कराना चाहते हैं, तो वो ब्लैकबेरी OS की मदद से ही डेवलप होता है। यही कंपनी डिस्क्राइब या अलग अलग क्रिएट करके देता है, जिससे वो नया फीचर या यूनिक फीचर वो एक्सेप्ट कर पाते हैं। गाइज उम्मीद करते हैं आप ये Operating System बहुत अच्छे से समझ में आया होगा और सारा जितना मैं इन्फॉर्मेशन दिया हूँ बहुत अच्छे से इसका आनंद लेके आपने पढ़ा है, और Desktop and Laptop का जो भी मैंने OS बताया है वो बहुत अच्छे से आपको समझ में आया होगा। समझ में आया है तो ये लाइक बटन दबाना नहीं भूलिएगा, और ज़्यादा अच्छा आता है तो अपने फ्रेंड सर्कल में सबको ये शेयर कीजिए और लोगों को हमारे साथ जोड़िए, जिसके माध्यम से मुझे भी एक मोटिवेशन मिलेगा और मैं अच्छा और वीडियो बना के आपके सामने प्रस्तुत करूंगा, जिससे मुझे भी एक खुशी मिलेगी। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।